नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। आजादी को तकरीबन 75 साल होने जा रहे हैं। समाजवादी नीतियों को अपनाने वाला भारत अब पूरी तरह से अपनी आर्थिक नीतियों में पूंजीवादी किस्म का हो गया है और सरकार की तरफ से नारे लगाए जा रहे हैं कि प्राइवेटाइजेशन के बिना विकास संभव नहीं है और सरकार का काम कारोबार करना नहीं है। इन्हीं सब बातों पर जो एक यात्रा रही है प्राइवेटाइजेशन तक की और उसका असर क्या पड़ रहा है, इस पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ हैं देश के जाने माने आर्थिक पत्रकार और फ्रंटलाइन के संपादक वी.श्रीधर। तो सर, आपसे पहला सवाल ये होगा कि आजादी के बाद जो हमारे नेता थे वो समाजवादी मिजाज के थे, लेकिन जो उस समय की परिस्थितियां थीं, क्या वो परिस्थितियां भी ऐसी थीं जो ये कह रही थीं कि देश को अपनी आर्थिक नीतियों में समाजवादी किस्म का होना होगा और सरकार को रेगुलेशन अपनाना पड़ेगा, यानी कि कुछ ना कुछ तरह का नियंत्रण अपनाना पड़ेगा बाजार को कंट्रोल करने के लिए? थोड़ा इसके बारे में बताइए।
अच्छा, ये जो अभी जो आजादी का महोत्सव चलने वाला है, चल रहा है, जो इस, इस विषय पे ध्यान देना चाहिए कि ये क्यों बदल रहा है और कैसे था 75 साल पहले। और इसको हम ये जो आजादी का जो जंग था, जो भारतीय लोग के माने जो, जो जंग, आजादी का जंग जो चला, उसका क्या रूप था। तो ये एक तरह का एक सोशल कॉम्पैक्ट जिसे कहते हैं ना, जैसे कि आजादी का जंग में कि ना केवल इंडस्ट्रियलिस्ट शामिल थे, बजाज वगैरह थे, लेकिन बिरला वगैरह थे, गांधी के साथी बने, लेकिन उनके साथ भी जो भारत के जो किसानों और श्रमिक लोगों का जो मांगे, मांगे थी, इनको जो आजादी के बाद इनके गवर्नमेंट के पॉलिसी में इनको शामिल करना पड़ा। और इस, इसी के कारण जो आप समाजवादी रूप अपनाने का बात कर रहे हैं ना, वो उसी दौर पे, उसी, उसी, उसी टाइम पे ऐसा ही सोच होना चाहिए था और कोई चारा नहीं था। और दूसरी बात ये थी कि आप आजादी से पहले ही एक बना था बॉम्बे प्लान, आपको याद होगा, जिसमें जिस बड़े-बड़े पूंजीपति जैसे टाटा हुए, बिरला हुए, और, और भी कई ऐसे बड़े पूंजीपति उन, उन टाइम, उस टाइम के जो थे, वो उनका भी मानना था कि उनके पास इतनी शक्ति नहीं है कि बड़े-बड़े कारखानों और औद्योगिक ये बना सके, जैसे इस्पात का हुआ, लोहे का हुआ, रसायन और खाद का हुआ, ये सब सारे चीज, रेलगाड़ियों का सर्विस होना, ये सब, ये सब उनके, उनके बस की बात नहीं थी।
हम्म।
तो इसीलिए उन्होंने खुद बताया कि राज्य सरकार को इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। ये सब जो बड़े बड़े पैमाने में जो इन्वेस्टमेंट होगा वो ये प्राइवेट से नहीं होगा, बल्कि स्टेट को करना पड़ेगा। तो इसी और इसी इसी के साथ आजकल का एक फैशन बन गया है कि लाइसेंस राज लाइसेंस राज का मजाक उड़ाना, ये एक माने आदत बन गया है और जनता के बीच में भी ये काफी माने एक्सेप्टेंस पाया है, ये हम हमको मानना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन इसका ये जो ये नहीं था उसका ये, क्योंकि आप मार्केट जो इंडिया बहुत गरीब ही गरीब देश था भारत जब आजाद हुआ, इतनी डिमांड की क्षमता तो नहीं थी, तो आप दस गाड़ियाँ के कारखाने नहीं खड़ा कर सकते थे। जैसे पैसेंजर कार के हुए तो केवल दो, एम्बेसडर और प्रीमियर पद्मिनी।
हम्म।
ये क्यों चला? ये केवल स्टेट कंट्रोल का बात नहीं था, ये पूंजीपति यही चाहते थे कि कंट्रोल हो, ताकि इतने छोटे डिमांड वाले देश में दस कारखाने अगर खड़े होंगे तो लोगों का मतलब तो चल नहीं सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
इसीलिए स्टेट कंट्रोल जरूरी पड़ा और इसी दृष्टिकोण से हमको देखना पड़ेगा जो रेगुलेशन आए, और रेगुलेशन केवल कारखाना बना माने जिस तरह से एस्टेब्लिश करने का जो रूल्स था, लाइसेंस था, ये सब था, केवल ये नहीं था, और बहुत तरह के रेगुलेशन थे।
हम्म।
जैसे कि आजादी के बाद ही आपको इंडस्ट्रियल रेगुलेशन एक्ट बना, monopolies and restrictive trade practices का ये बना, कानून लाया गया। ये सब क्यों बना? ये इसीलिए बना कि आप माने स्टेट कंट्रोल के बिना प्राइवेट सेक्टर खुद माने प्रॉफिटेबली काम नहीं कर सकती है, इसीलिए बना था। तो ये था इसका इसका जो माहौल जब जब आजादी के टाइम पे।
तो आपने बहुत महत्वपूर्ण बात कही थी कि उस समय लोगों के जेब में इतना पैसा नहीं था कि आप 10 कारखाना अगर कार की खरीद देंगे तो कोई भी कारखाना चल पाए या बिक्री हो पाए। तो अभी एक अचानक से हम अभी आज के दौर में आते हैं, तो आज के दौर की भी तो स्थितियाँ ऐसी हैं कि 90% जो कामगार हैं वो पच्चीस हजार रुपए से कम कमाते हैं। तो क्या डायरेक्ट में जो आज के दौर पे आ रहा हूँ, क्या प्राइवेटाइजेशन का जो चलन बढ़ा है और सरकारें कहती हैं कि कारोबार करना उनका काम नहीं है, ये कहाँ तक उचित है अगर उस परिप्रेक्ष्य से सोचे तो?
एक बात ये बात ये, ये बात बिल्कुल गलत है कि केवल बिजनेस के रूप में गवर्नमेंट ने एक कारखाना खड़ा किया, ऐसा नहीं था।
हम्म।
कोई भी क्षेत्र में जो गवर्नमेंट का जो माने जो कारखाना या फिर कोई सर्विस शुरू हुआ तो इसलिए शुरू हुआ कि उस सेक्टर में उस सेक्टर में उस क्षेत्र में कंट्रोल हो, एक स्टेबिलिटी हो। जैसे कि जैसे कि आप माने किसी भी क्षेत्र का ले लीजिए, ये था स्थिति कि आप प्राइवेट सेक्टर पाव रोटी जो ब्रेड ब्रेड था ना, वो भी नहीं बना पा रही थी।
हम्म।
तो मॉडर्न बेकरी इसीलिए बना। तो उस क्षेत्र में अगर एक तरह से स्टेबल और माने लंबे सोच के एक ये होना हो तो स्टेट का ज़रूरी पड़ा कि वो उस उस क्षेत्र में स्थान रहे और काम करे।
हस्तक्षेप करें।
तो ये ये बात बिल्कुल गलत है कि गवर्नमेंट है, जो कहते हैं ना, बहुत ही माने फ़ैशन बन गया है इसका कि government has no business to be in business, ये तो बिल्कुल गलत है। तो आप अब आप सड़क क्यों बना रहे हैं, रेलगाड़ी क्यों चला रहे हैं? क्योंकि ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण सर्विस है। इसके बिना आपके सारे माने जो इकोनॉमी फट बैठ जाएगी। तो इसीलिए स्टेट इस पे ये काम करना ज़रूरी पड़ा है। तो ये ये बिल्कुल गलत है कि government has no business to be in business.
जो प्राइजेशन की यात्रा पीछे चलते हैं तो जो प्राइवेटाइजेशन की यात्रा रही है उसमें यह भी रहा है कि सरकार की रेगुलेटरी सिस्टम को बर्बाद किया गया है और वो यात्रा चलती रही है। थोड़ा इसे आप बताइए।
जैसे एक जो ज़्यादातर ना जब प्राइवेटाइजेशन की बात होती है तो जिस वक्त प्राइवेटाइजेशन होता है, यानी कि ये कारखाना या कोई सर्विस या कोई कंपनी को प्राइवेट के हाथ में दिया जाता है, उसी टाइम पे उसके बात करते हैं।
हम्म।
लेकिन उसके पीछे एक बहुत बड़े बड़ा इतिहास है, लंबा इतिहास है। जैसे कि आप उदाहरण से मैं कह रहा हूँ, जैसे कि Air india का ले लीजिए आप उदाहरण।
हम्म।
Air india को अभी इस साल बेचा गया, करीब अठारह अठारह हज़ार करोड़ पे बेचा गया इसको। लेकिन गवर्नमेंट के हाथ में तो केवल दो हज़ार कुछ करोड़ मिले, बाकी तो जो लोन थे उसको टेक ओवर कर लिया टाटा ने। लेकिन इसके कारण क्या हुआ, अभी फ़िलहाल अभी आज के स्थिति में दो कंपनियाँ यानी कि टाटा और इंडिगो एयरलाइंस लगभग 80 प्रतिशत मार्केट को कंट्रोल करते हैं। इसके पहले Air india को जो Air india को जो माने जिस तरह से माने डुबाया गया, उस पे एक माने उसकी एक लंबी कहानी है।
हम्म।
जैसे कि ये केवल एनडीए के टाइम पे नहीं हुआ है, ये कांग्रेस के टाइम में भी हुआ है। ये जिस तरह से Air india को डुबाया गया, जैसे कि उदाहरण से बता रहा हूँ कि कई सारे रूट में जो Air india के फ़्लाइट चलते थे उनको रोका गया।
हम्म।
जैसे एक मेरा मेरा दोस्त पायलट है जो चलाता है, फ़्लाइट पे जाता था, इंडियन एयरलाइंस का पायलट था, कुआलालंपुर टू चेन्नई जाता था, Chennai to Kuala Lumpur, Kuala Lumpur to Chennai.
हम्म।
इसके इसके फ़्लाइट के ठीक पाँच मिनट पहले दोनों तरफ़ जेट एयरवेज का फ़्लाइट आ गया, उसको दिया गया। दुनिया में कहीं भी ऐसा नहीं होता है। जहाँ प्राइवेट एयरलाइंस भी चलते हैं ना, ऐसे कभी नहीं करते हैं। रेगुलेशन होते हैं, इसीलिए होते हैं कि कोई भी सर्विस या कोई भी इंडस्ट्री में एक स्टेबल तरह से काम करने का एक माहौल होना चाहिए।
हम्म।
ये नहीं कि आप चले उठाए एक एयरक्राफ्ट जैसे बस चलाते हो, ऐसे थोड़ी होता है।
हम्म।
तो ये किया गया। और इसके पहले, हालाँकि इसके लिए मेरे पास कोई प्रूफ नहीं है, किसी के पास सबूत तो नहीं है, लेकिन करीब 100 से ज़्यादा एयरक्राफ्ट एक ही साथ Air india और इंडियन एयरलाइंस को ऑर्डर करना पड़ा। प्रफुल्ल पटेल उस टाइम एविएशन मिनिस्टर थे उस टाइम में, और इसका बोझ के कारण ही Air india का स्थिति इतना खराब हो गया। कोई ऐसा नहीं खरीदता, कोई एयर, दुनिया में कोई एयरलाइन आलू और प्याज की तरह थोड़ी एयरक्राफ्ट खरीदते हैं। तो इस तरह से किया गया। तो ये एक माहौल बन गया था। अब बीएसएनएल का उदाहरण ले लीजिए, बीएसएनएल का ले लीजिए।
हम्म।
बीएसएनएल का स्थिति ऐसा, जब 2G, 3G, 4G, अभी 5G भी आ गया, हर टाइम में बीएसएनएल को लास्ट चांस दिया गया,
<laughs>
जबकि प्राइवेट ऑपरेटर अपना पूरा बना लिए, मार्केट कब्जा कर लिए, उसके बाद उसको परमिशन दिया गया। हाँ, आपको याद होगा 2G के टाइम में और थ्री थ्री जी के पहले, 2G के टाइम पे बीएसएनएल का काफी पॉपुलर था सर्विस।
हम्म।
इसका मुख्य कारण ये था कि रिलायंस उस टाइम Jio तो नहीं था, लेकिन मुकेश Ambani उसके बारे में बात नहीं करते हैं आजकल। जो रिलायंस जो टेलीकॉम सर्विस जो चला था और जो इतना बेकार का सर्विस था, उसके बारे में बात नहीं करते हैं। वो भारती, ये इनको चांस दिया गया। ये सर्विस पूरा कैप्चर करने के बाद बीएसएनएल को मौका दिया गया और उसको इक्विपमेंट बनाने का, जब इतना पॉपुलर हो गया, क्योंकि इसका मेन कारण था बीएसएनएल का बिलिंग इंटेग्रिटी जिसे कहते हैं। आपको याद होगा इतने सारे कंट्रोवर्सी अखबार और मीडिया में चली, रिलायंस और ये भारती का माने जो टैरिफ होता था, जो बिल आते थे, उट पटांग माने बिल पहुँच जाते थे।
हम्म। हम्म हम्म।
हाँ, तो इसके बारे में तो बीएसएनएल का सर्विस ये था कि मेन चीज उसका था कि बिलिंग इंटेग्रिटी, कि आपका बिल सही होगा और रेट भी चीप होंगे, तो इसी के कारण इसका बहुत पॉपुलर हुआ। लेकिन इनको इक्विपमेंट टाइम पे नहीं दिया गया, तो आपका कॉल ड्रॉप करेगा तो कौन बीएसएनएल को लेकर सर्विस अपनाएगा। तो ये हुआ। तो ऐसे ही इसको इसको इसका माहौल बदल गया।
जिस जिस माने जिस जिस तरह इनको डुबाया गया, वो वो भी एक इसी के इसी के अंग है। ये प्राइवेटाइजेशन के बारे में हम इसके बिना बात नहीं कर सकते।
हम्म। सही कहना। तो आपने ये बता, एक बात आपने अपने लेख में जिक्र किया है कि जब टेलीफोन सर्विस थी तो भारत सरकार खुद उसको चलाती थी और अचानक से जब टू जी फोर जी आया तो चीजें अचानक से बदल गई। तो आपने उदाहरण दिए टेलीकम्युनिकेशन के क्षेत्र को लेकर के, तो थोड़ा सा आप रेलवे के क्षेत्र में लेकर के, एनर्जी सेक्टर में, पावर सेक्टर में लेकर के जो चीजें तब्दील की गई हैं, प्राइवेटाइजेशन पूरी तरह से किया जा रहा है, इसको थोड़ा सा बताएंगे एग्जाम्पलों से।
पावर सेक्टर का तो सबसे बड़ा घोटाला तो एनरॉन से शुरू हुआ।
हम्म।
जब फ्रंटलाइन ने हमने एक कवर स्टोरी किया था 1995 में, इसका जो पावर परचेस एग्रीमेंट को हमने निकाला और उसमें जो शर्त शर्त माने जो कंडीशंस थे उसके तो माने ऐसा कोई रिस्क ही नहीं था उसका। ये आप और हम और Ambani में क्या फर्क है? यही है ना कि हम हम रिस्क नहीं ले सकते हैं, हमारे हमारे पास रिस्क लेने की क्षमता नहीं है। लेकिन जो एनरॉन को जो जिस कंडीशंस माने अप, ये गवर्नमेंट अपनाई, तो इससे ये हो गया कि कोई रिस्क था ही नहीं, किसी भी तरह का रिस्क नहीं था। तो फिर हम ही कर देते, आप और हम कर सकते थे वो। जब रिस्क ही नहीं हो, कैपिटलिज्म को कहते हैं रिस्क लेने का ये ना, क्योंकि रिस्क होता है कैपिटलिज्म में, तो रिस्क लेने की क्षमता होती है तब वो, इसीलिए वो कैपिटलिस्ट कहा जाता है।
हम्म। हम्म।
तो ये बिल्कुल चेंज हो गया। और इसके अभी जो चल रहा है, जो माने जो प्राइवेट जो जो इलेक्ट्रिसिटी बिल को लेके हंगामा हो रहा है, वो इसी का है, इसी का नतीजा है कि पावर टैरिफ ऐसे बढ़ गए हैं कि बहुत सारे लोग एनर्जी कंजम्पशन आपका कम हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
जैसे भारत, लेकिन भारत ये स्थिति में नहीं है कि आप माने कम करें, क्योंकि हमारे पास इतना डेवलपमेंट तो नहीं हुआ है कि हम, हमें तो और भी एनर्जी की जरूरत है। तो ये प्राइवेट को दिया गया। लेकिन रेलवेज का देखेंगे, अब कई मिनिस्टर आ चुके हैं, कहते हैं कि रेलवेज का प्राइवेटाइजेशन नहीं करेंगे, रेलवेज का प्राइवेटाइजेशन नहीं करेंगे। लेकिन बिल्कुल सही है कि आप रेलवे रेलवेज का तो पूरी तरह प्राइवेटाइजेशन नहीं कर रहे हैं, लेकिन उसका अंग अंग को तोड़ा जा रहा है और उसको बेचा जा रहा है।
हम्म।
आप केटरिंग ले लीजिए, सारे केटरिंग जो सर्विस हैं अभी प्राइवेट के हाथ में है, प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स के पास है।
हम्म।
सारे जो माने जो अभी जो नए प्राइवेट ट्रेन्स चल रहे हैं या बना और चलने वाले हैं, जिसके लिए टेंडर दिया गया है लेकिन कोई आया नहीं है, लेकिन इसके इसका क्या इसका क्या ये होगा?
इसके ये तो प्राइवेट ट्रेन चलेंगे। और प्राइवेट, देखिए एक बात बहुत जरूरी बात है ये है कि प्राइवेट सेक्टर अगर आएगा और उस क्षेत्र का विस्तार होगा तब हम मान भी सकते हैं कि ये सही तरीका है।
हम्म।
लेकिन आप रेलवे का प्राइवेट ट्रेन का आप कंडीशन देखिए, बेंगलोर से चेन्नई अगर ट्रेन जाएगी तो दो तीन घंटे के लिए जिस टाइम ये प्राइवेट ट्रेन निकलेगा उसका आगे पीछे कोई कोई और सर्विस नहीं चलेगा। आज की तारीख में बेंगलोर से चेन्नई करीब ग्यारह ग्यारह ट्रेन चलते हैं, इतना ट्रैफिक है। और इस पे अगर आप प्राइवेट ट्रेन को ये देंगे तो आपको आपकी तो सर्विस तो बढ़ेंगे नहीं, जबकि ट्रेन की ज्यादा जरूरत है। और ये हुआ पैसेंजर ट्रेन का। और सारे बहुत सारे ऐसे स्टेशन हैं जो प्राइवेट के हाथ में दिया जा रहा है, तो उनके प्लेटफॉर्म टिकट बढ़ेंगे। वहां पे जो माने खाने पीने का जो स्टॉल है उनके रेंट तो बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे, क्योंकि प्राइवेट क्यों आएगा? प्राइवेट इसको बस वो क्या कर रहा है, प्राइवेट क्या करने वाला है, उसको लीज में लेके अपना पैसा बनाएगा। और लीज वही उस, उसका तो सोच यही होगा कि जितना पैसा बना सके उससे बनाए। फिर आप देखिए जो फ्रेट ट्रेन चल रहे हैं, प्राइवेट फ्रेट ट्रेन, उस पे भी आप ये उस पे भी घाटा होगा, यानी ये पैसे रेलवेज को नहीं जाएंगे। पूरा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है इन ट्रेन ट्रेन गाड़ी चलने की जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसने भारतीय रेल ने बनाया है, लेकिन उसका जो फायदा होने का टाइम हो गया तो उसको प्राइवेट के हाथ में दे दिया।
ये सर डिसइन्वेस्टमेंट के बारे में कहा जाता है, हम लोग किताबों में पढ़ते हैं कि जब सरकारी कंपनियां कमजोर हों तो उनका शेयर कुछ हिस्सा बेच दिया जाता है और इस हिसाब से उसको धीरे धीरे कोशिश की जाती है कि वो रिवाइवल हो पाए। लेकिन क्या वाकई ऐसा है कि सरकारी कंपनियां कमजोर हो जाती हैं या उनको जानबूझकर धीरे धीरे कमजोर किया जाता है ताकि उनको प्राइवेट हाथों हाथों में सौंप दिया जाए? आपकी क्या राय है इस पे?
ये ये किसी भी प्राइवेटाइजेशन में, किसी भी प्राइवेटाइजेशन मेरा मानना है कि वो कंट्रोवर्शियल होना ही है, क्योंकि जब जब तक उसमें फायदे नहीं हो तो प्राइवेट क्यों उसको लेगा?
हम्म।
तो इसका मतलब है कि कोई बिजनेस में अगर किसी भी बिजनेस में इतना पैसा गवर्नमेंट कमाती है तो उससे ज्यादा कमाने के कारण ही वो प्राइवेट लेगा। तो इसीलिए जो तो दाम को लेके जो प्राइवेट किस रेट पे बेचा गया, ये हर समय कंट्रोवर्शियल ही रहेगा, इससे आप बच नहीं सकते, ये कंट्रोवर्सी रहेगी। कोई भी प्राइस पे आप पर बेचे, इसके जिसे कहते हैं ना there is no right price, जैसे आप देखिए, बालको का उदाहरण लीजिए।
हम्म।
2001 में वाजपेयी गवर्नमेंट की सबसे बड़ी पहले जो प्राइवेटाइजेशन इंडिया, हिंदुस्तान में सबसे बड़ा और सबसे बड़ा प्राइवेटाइजेशन पहली बार हुआ बालको को लेके। बालको को 550 करोड़ में बेचा गया। मैं था उस टाइम में कोरबा में, जब ये बालको का प्राइवेटाइजेशन हुआ था और खूब सारे बने, काफ़ी प्रोटेस्ट हुए, काफ़ी बने ये लंबा खींचा इसका ये।
हम्म।
550 करोड़ में बेचे। उसमें क्या था? एक पूरा टाउनशिप था, जिसमें स्टेडियम है, घर है, सब कुछ है। वो पूरा, माने बालको नगर उसको कहला जाता था। और स्टेडियम था, सब कुछ थे, सारे फैसिलिटीज़ थे। एल्यूमिनियम के प्लांट थे। 235 मेगावाट का एक पावर प्लांट था, क्योंकि एल्यूमिनियम के लिए पावर बहुत ज़रूरी है। उस टाइम में अगर बाकी सब छोड़ दीजिए, एल्यूमिनियम का कारखाना छोड़ दीजिए, बाकी छोड़ दीजिए, पावर प्लांट का ही बात करें 235 मेगावाट के उस टाइम पे चार करोड़ पर मेगावाट प्लांट लगने का कॉस्ट होता था। हज़ार करोड़ तो ऐसे ही बन गए। बालको को जिस दिन बेचा गया, उसी दिन, उस दिन बालको के एल्यूमिनियम स्टॉक्स थे करीब 220 करोड़। तो आपको 550 करोड़ में आप बेचेंगे इसको तो क्या कहेंगे इसको? फ्रॉड ही ना कहेंगे। तो ये सब तो ये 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 ऐसी है। प्राइवेटाइजेशन को कंट्रोवर्शियल होना ही है, नहीं तो कोई मतलब नहीं बनता है।
अब एक, एक बात जो है आपने अपने एक लेख में ज़िक्र किया है कि भारत के पास अभी तक कोई इंडस्ट्रियल पॉलिसी नहीं है। ये बात बताइए क्या है ये मतलब मतलब?
इंडस्ट्रियल पॉलिसी तभी होता है जब रेगुलेशन हो। अगर स्टेट का कोई हाथ ही नहीं है, कुछ मैंने सारे जो बंदोबस्त है इसका, अगर सिस्टम को चलाने का कोई ये कोई तुम आपके पास कोई ये तरीका नहीं है तो पॉलिसी की ज़रूरत क्यों है?
हम्म। यान हम्म।
या, यानी आपको रेगुलेट करने की जो अगर क्षमता नहीं है तो फिर पॉलिसी की ज़रूरत क्यों पड़ेगी आपको? पॉलिसी तभी होगी ना जब 1956 नेहरू के टाइम पे 1956 में जो सबसे मुख्य बने इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन बना था 1956 में तो ये सारे चीज़ थे इसमें कि एक प्लान था, प्लानिंग कमीशन था, और इसके सारे माने उसी टाइम में आपको याद होगा माने सेकंड प्लान का ये चला था और इंडस्ट्रियल माने बड़े बड़े पैमाने पे माने इंडस्ट्री माने जितने सारे स्टील के कारखाने लगे सब उस टाइम में लगे।
हम्म।
तो पॉलिसी की ज़रूरत थी क्योंकि पॉलिसी एक सोच है।
नीति की एक सोच है कि हम ये करना चाहते हैं। अब अगर अगर राज्य कुछ करना ही नहीं चाहता तो फिर क्या पॉलिसी की क्या ज़रूरत है?
हाँ, जो शुरुआती हम पंचवर्षीय योजनाएँ करके पढ़ते हैं वो चल चलती हैं, लेकिन अब तो कोई इसी तरह की योजना ही नहीं दिखती है, कुछ तरह का प्रोफार्मा ही नहीं दिखता है कि हम कहें कि राज्य क्या करे, किस तरह से करे।
हाँ। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
आपसे अंतिम सवाल, जो मोटे लोग सवाल पूछते हैं, मोटे मतलब आम आदमी सवाल पूछता है कि भाई सरकार के पास पैसा क्या है? हाँ, प्राइवेट क्षेत्र पैसा लेकर आएँगे, बाकी प्राइवेटाइजेशन होगा तो प्रतियोगिता बढ़ेगी, प्रतियोगिता बढ़ेगी तो कंज्यूमर को कम सस्ते सस्ते में दाम वस्तुओं और सेवाओं सेवा मिल पाएगी और रोजगार चीज जैसी चीजें बढ़ेंगी। तो ये सारे जो भ्रम हैं, इसे आप कैसे तोड़ेंगे?
देखिए, एक चीज़ है कि ये बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है और झूठ है, क्योंकि करीब तीस साल हो गए, पहले क्या होता था, बजट जब बनता था तो हर एक पब्लिक सेक्टर कंपनियाँ को कितने पैसे मिलते ये खोजते थे हम। मीडिया वाले ये खोजते थे कि इस फलाने कंपनी को कितना मिला है बजटरी एलोकेशन। ये तो बंद हो गया तीस साल पहले, तो आप तो खर्च तो नहीं कर रहे हैं वैसे भी, आप तो किसी तरह में उसका पूंजी तो आप दे नहीं रहे हैं, उसको तो इन्वेस्ट तो नहीं कर रहे हैं, तो ये पैसे की कमी का क्या बात है, मुझे समझ में नहीं आता है। ये बिल्कुल ये बिल्कुल गलत है। और दूसरी बात ये है, जब आप कोई स्ट्रेटेजिक विजन पे देखेंगे तो ऐसे माने छोटे मोटे बातें नहीं करते कि पैसे नहीं है। अगर आपको पेट्रोलियम या फिर माने कच्चा तेल की माने जो, जो पॉलिसी अपनानी होगी तो उसके लिए आपको तीस पैंतीस पचास साल सोचना पड़ता है इसके बारे में। और इसके बाद ये नहीं कहते कि आज हमारे पास पैसे नहीं है, हम नहीं देंगे। आप कुछ तरीका निकालेंगे जिस तरह से आप कर सकते हैं। और अब इसमें इसकी दूसरी ये है कि आप टैक्स टू जीडीपी रेशियो तो घटता आ रहा है, तो आप माने किसी को माने बड़े जो हाई इनकम वाले हैं उन पे तो आप टैक्स नहीं देना चाहते हैं, ना वेल्थ टैक्स डालना चाहते हैं, ना कुछ ये डालना चाहते हैं। एक और चीज मैं कहना चाहता हूं जो हालाँकि प्राइवेटाइजेशन के पॉलिसी में जो एक कंटिन्यूटी रही है तीस साल में, तीस पैंतीस साल में जो कंटिन्यूटी रही है, चाहे वो कांग्रेस गवर्नमेंट हो या BJP गवर्नमेंट हो, लेकिन एक बहुत ही महत्वपूर्ण फर्क है इन दोनों में, BJP और कांग्रेस में ये फर्क है कि जो आजादी का जंग चला उसमें कांग्रेस शामिल था और इन नीतियों का उन्होंने ही अपनाया था।
हम्म हम्म।
तो उसका उसका डर है उनको कि हम ये जो नीति अपनाए थे उसको हम छोड़ रहे हैं। लेकिन BJP जो सवारकर को के जो चेले थे, वो तो आजादी के जंग में तो नहीं थे, वो तो गायब थे। इनका इससे कोई लेना देना नहीं है। वो शुरू से इसी विचार के थे कि प्राइवेट ही होना चाहिए, स्टेट को कुछ नहीं करना चाहिए। इसीलिए ये बहुत बड़ा फर्क है इन दोनों में कि BJP के, BJP का जो पॉलिटिकल लेगेसी जिसे कहते हैं ना, उसका इससे कुछ लेना देना नहीं है।
लेना देना नहीं है।
ये उसके लिए आसान है ये सब तोड़ना।
कांग्रेस समाजवादी रुख को आते आई। हाँ, तो इस 75 साल की यात्रा को बहुत 15-20 मिनट में समेटना बहुत मुश्किल काम है, लेकिन फिर भी आपने इसको समेटा, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और हम उम्मीद करते हैं कि आगे भी आपसे बातचीत होती रहेगी। शुक्रिया आपका। अगर आपको NewsClick के वीडियो ठीक लगते हैं तो यूट्यूब चैनल पर जाकर NewsClick को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारी Website पर जाकर हमारी खबरों को पढ़ सकते हैं, फेसबुक और ट्विटर पेज को लाइक कर सकते हैं। शुक्रिया, आप देखते रहिए NewsClick.